हेलो दोस्तों, मेरा नाम है गीता और मेरे चैनल Indian Bhoj में एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, मेरी आज की रेसिपी है व्रत स्पेशल रेसिपी जो कि फास्ट में बनाई जाती है। यह है कुट्टू की पकौड़ी। दोस्तों, कुट्टू की पकौड़ियाँ झटपट बनकर रेडी हो जाती हैं और खाने में बहुत स्वादिष्ट लगती हैं। तो चलिए इनको बनाने के लिए हमने यहाँ पे पाँच मीडियम साइज़ के आलू ले लिए हैं। इनको छील कर अच्छे से धुलकर साफ़ कर लिया है। अब हमें इनकी कटिंग करनी है। कटिंग आप किसी भी शेप में कर सकते हैं, लेकिन इस शेप में इनकी कटिंग सबसे अच्छी रहती है क्योंकि ये ना ही ज़्यादा मोटे कटते हैं और ना ही ज़्यादा बारीक, क्योंकि ये बनने में, तलने में एकदम ईज़िली कुक हो जाते हैं, इसलिए इस शेप में काटना इनको अच्छा रहता है। तो मैंने सभी को काट कर रेडी कर लिया है। आपको जो शेप पसंद हो आप उसमें काट लीजिएगा। यहाँ मैंने एक कप कुट्टू का आटा ले लिया है, ये मार्केट में ईज़िली मिल जाता है। इसमें मैंने तीन हरी मिर्च बारीक काट कर डाल ली हैं और थोड़ा सा हरा धनिया अच्छे से साफ़ करके बारीक बारीक काट के वो भी डाल लिया है। अब मैं इसमें नमक डाल रही हूँ, सेंधा नमक मैंने यहाँ पे लिया है और कुटी हुई काली मिर्च ली है, आधे चम्मच से भी थोड़ा कम, और नमक अपने स्वाद के अनुसार। अब इन सब चीज़ों को हम अच्छे से एक समान मात्रा में मिक्स कर लेंगे ताकि एक दूसरे से अच्छे से मिक्स हो जाए आटे में। अब हमें इसमें थोड़ा सा ऑयल डालना है। ऑयल या घी, जो भी ऑयल आप फास्ट में खाते हैं उसको आप इसमें डाल लीजिएगा। हल्का सा गुनगुना ऑयल डाला है। अब इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे, चम्मच से कर रही हूँ मैं। और अब थोड़ा थोड़ा पानी डालकर हमें इसकी गुठलियाँ ख़त्म करनी है और एक थिक बैटर बनाकर रेडी करना है। थिक बैटर बनाना है हमें, थोड़ा गाढ़ा बैटर जिसकी कोटिंग आलूओं पर अच्छे से चढ़ जाए, उसी की पकौड़ियाँ अच्छी बनती हैं। तो थोड़ा थोड़ा पानी डालकर ही आप इसमें बैटर लगाना शुरू करें। एक साथ ज़्यादा बैटर ना डालें, नहीं तो बैटर पतला हो जाएगा अगर ज़्यादा पानी आप बैटर में डालेंगे तो, इसलिए थोड़ा थोड़ा करके ही डालें। ये देखिए, इस तरह से आप चम्मच से चलाते रहिए। ईज़िली इसकी गुठलियाँ मेल्ट हो जाती हैं और ईज़िली ये अच्छे से मिक्स हो जाएगा और एक दूसरे के साथ बाइंड अप हो जाएगा। इसी तरह से हमें इसको घोल घोल कर इसका बैटर रेडी करना है। थोड़ा थोड़ा पानी डाल लीजिए और जब बैटर इस कंसिस्टेंसी में हो जाए कि उसकी कोटिंग हमारे आलूओं पर अच्छे से चढ़ जाएगी, ढीली नहीं रहनी चाहिए, तो इस तरह की कोटिंग हमें रखनी है। तो आप भी इसी तरह से बनाइएगा। एक बार आप वीडियो में देख लीजिएगा किस तरह की कोटिंग रखनी है, क्योंकि ये बहुत ज़रूरी पार्ट है कुट्टू के पकौड़ियाँ बनाने के लिए। इस तरह की थिंक थिकिंग हमें रखनी है जो बैटर की। अब हमारा जो हम मैं इसको देसी घी में बना रही हूँ और ये हमारा देसी घी गर्म हो गया अच्छे से। और इस तरह से कुछ आलूओं को हम बैटर में डालकर चम्मच से इस तरह से मिक्स कर देंगे और इस तरह से आलू से लेकर उसको अच्छे से आलू पे कोटिंग इस तरह से चढ़ा के और कढ़ाई में डालते कढ़ाई में डालते जाएंगे, या आप हाथ से भी छोड़ सकते हैं, जो भी आप, जिसमें भी आप कंफर्ट हो आप उस तरह से आलू के पकौड़ियाँ कढ़ाई में डाल सकते हैं। अब मैं इसमें आपको डालकर दिखा रही हूँ। गैस हमें मीडियम फ्लेम पर रखनी है और तेल को अच्छे से गर्म कर लेना है स्टार्टिंग में। अच्छा तेल गर्म है और यहाँ पे गैस हमने मीडियम कर दी है। अब मैं इसमें आपको पकौड़ियाँ तल कर दिखा रही हूँ। एक एक करके पकौड़े डाल देंगे। जो कढ़ाई में जितने भी पकौड़ियाँ आती जाएंगी उतनी हम डालते जाएंगे। कोटिंग को आप हाथ से भी चढ़ा सकते हैं, जैसे आप मुझे देख रहे हैं मैं डाल रही हूँ हाथ से चढ़ाकर। इसी तरह से बस आलू को बैटर में डिप करना है और निकाल के कढ़ाई में डाल देना है। थोड़ा गाढ़ा बैटर होता है तो कोटिंग अच्छे से आलू में सेट हो जाती है और इतना हम कढ़ाई में डालते हैं तब तक वो कोटिंग उस पर चढ़ी रहती है। तो इसी तरह से आपको कुट्टू की पकौड़ियाँ बनानी है और ये तलने में पाँच से सात मिनट लेती हैं, तो इनको थोड़ा आराम से तलें, एक साइड से तलें। जब अच्छे से तल जाएं, नीचे से सिक जाएं, तभी इनको करछी से पलटें। Then दूसरी साइड से आप इनको सेकें गोल्डन ब्राउन होने तक, और तब हमारे कुट्टू के पकौड़े अच्छी कुरकुरी बनकर आती हैं और आप इनको गर्मा गर्म सर्व करें। तो ये देखिए मैं इनको पलट कर भी दिखा देती हूँ आपको। देख ले, आप देख सकते हैं कितनी ईज़िली ऊपर आ जा रही हैं ये। स्टार्टिंग में नीचे चिपक जाती हैं, लेकिन हल्का सा फोर्स करने पर ये निकल जाएंगी ईज़िली। और आप इनको दोनों साइड से अच्छे से सेक कर अपनी प्लेट में निकाल सकते हैं। इनको मैं दोनों साइडों से सेक रही हूँ, अभी एक साइड से सेकना बाकी है। दोस्तों इनको सेकने के लिए आपको टाइम देना पड़ेगा, क्योंकि एक साइड से सेकने में ये दो से तीन मिनट लेती हैं, क्योंकि आलू को गलने के लिए भी टाइम चाहिए होता है और कुट्टू भी थोड़ा हार्ड होता है, उसको भी सेकने में टाइम लगता है। एक साइड से हो गई है, मैंने इन्हें दूसरी साइड से पलट दिया है। दूसरी साइड से भी हम इन्हें, तेल को हमें मीडियम हाई फ्लेम पर ही रखना है, क्योंकि ये काफ़ी हाई फ्लेम पर ही बनाई जाती हैं। कम फ्लेम कर देंगे तो ये पकौड़ियाँ और टाइम लेंगी और अच्छे से बनेंगी भी नहीं और ऑयल भी इनके अंदर चला जाएगा, इसलिए फ्लेम को हाई ही रखें। उतारते वक्त, जैसे अब मैं कढ़ाई से निकाल रही हूँ, इस वक्त आप फ्लेम को लो कर सकते हैं। Then जब दूसरी पकौड़ियाँ डालेंगे तब इनको हाई कर लीजिए। देखिए पकौड़ियाँ बन गई। इसी तरह से मैं सभी पकौड़ियाँ बनाकर रेडी कर ले रही हूँ। ये देखिए दोस्तों, पकौड़ियाँ बनकर तैयार हो गई हैं। आप इन्हें दही के साथ सर्व कीजिए या किसी चटनी के साथ, जैसे भी आपको खाना प्रीफर्ड हो। मैं इन्हें दही के साथ सर्व करती हूँ। तो दोस्तों तैयार है मेरी गर्मा गर्म kuttu ke aate ki pakodiyan. तो उम्मीद करती हूँ आपको मेरी रेसिपी पसंद आई होगी। तो चलिए मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा।